Hello students, welcome to World Academy. इस वीडियो में हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे और इसके बेसिक को पढ़ेंगे और इसके पीवाईक्यू को पढ़ेंगे, ठीक है। और इस वीडियो में इस पूरे चैप्टर को भी कवर कर देंगे, कहीं भी एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी वीडियो में सब कुछ हम तुम्हें बता देंगे, कैसे सॉल्व करना है, क्या इसके की पॉइंट्स हैं, सारी चीज़ें बता देंगे। एक वीडियो में पूरा का पूरा चैप्टर कवर, ठीक है। अच्छा, ये जो वीडियो बना रहे हैं हम किसके लिए बना रहे हैं? स्पेशली उन बच्चों के लिए बना रहे हैं जिनको बिल्कुल मैथ नहीं आती है, और अगर आती भी है तो बहुत कम आती है, जिनका मैथ बैकग्राउंड रहा ही नहीं है, ठीक है, उन बच्चों के लिए स्पेशली है। तो इसको अच्छे से समझिएगा ध्यानपूर्वक, ईयरफोन लगा लीजिए, ध्यान से हमारी आवाज़ों आवाज़ को सुनिए, जिससे क्या होगा तुम्हें समझ में आएगा बेसिक। और जब बेसिक समझ में आ गया ना तो क्वेश्चन कहीं का भी हो, किसी भी एग्जाम का हो, सारे सॉल्व कर लोगे। दूसरी चीज़, जब ये सीरीज कवर हो जाएगी तो जितने भी एग्जाम होते हैं उनके पीवाईक्यूज हम कराएंगे। हाँ, हर एक प्लेलिस्ट बना देंगे कि एसएससी के ये पीवाईक्यू हैं, एसएससी एसएल के ये हैं, एसएससी सीजीएल के ये हैं, यूपीपी के ये हैं, यूपी ट्रिपल एससी के मतलब जो भी पेट होता है उसके भी करा देंगे, ठीक है। सारे के सारे कराएंगे, पीवाईक्यू कराएंगे केवल, क्योंकि मैथ जब कवर हो जाएगी बेसिक तो जाहिर सी बात है आप पीवाईक्यू कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर को ध्यान समझिए, इस वीडियो में पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा, ठीक है। हाँ, एक एक चीज़ समझिएगा ध्यान से। बेसिक, तो बेसिक क्या क्या है देखो, जब हम जैसे मार्केट जाते हैं या यूँ समझिए हम किसी से कोई चीज़ लेते हैं, खरीदते हैं, तो मान लो हमने खरीदा पाँच सौ रुपये की, ध्यान समझिएगा ध्यान से, पाँच सौ रुपये की हमने कोई चीज़ खरीदी, जो खरीदा जाता है वो होता है क्रय मूल्य। क्या होता है? क्रय मूल्य। और जो बेचा जाता है, बेचना, तुम्हें बेचना है ना, तो बेचा जाता है उसको हम बोलते हैं क्या? विक्रय मूल्य। क्या बोलते हैं? विक्रय मूल्य। और ये क्या था? खरीदा जाता है, खरीदा जाता है। ये बात क्लियर हुई? बिल्कुल जीरो से बता रहे हैं। जिस मूल्य पे कोई वस्तु खरीदी जाती है उसको हम क्रय मूल्य बोलते हैं, और जिस मूल्य पे कोई वस्तु बेची जाती है उसको हम विक्रय मूल्य बोलते हैं। ये बात क्लियर हुई? पाँच सौ रुपये में तुमने खरीदा, आठ सौ में बेचा, जाहिर सी बात है फायदा हुआ। फायदा कितने का हुआ? तो तुम कहोगे लाभ हुआ मुझे तीन सौ रुपये का। तीन सौ रुपये का लाभ हुआ ना। आराम समझिएगा, बिल्कुल धीरे धीरे, अभी धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, आगे हम स्पीड थोड़ा बढ़ाएंगे, ठीक है, आराम समझिएगा धीरे धीरे। तो लाभ हुआ तीन सौ का। अब एक बात बताओ, ये जो तीन सौ आया है ये कैसे आया? तो तुम कहोगे आठ सौ से हमने पाँच सौ माइनस कर दिया। तो इस तरीके से एक फार्मूला बन गया, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। यही तुम लोग बचपन से पढ़ते आए हो, विक्रय मूल्य माइनस, लेकिन ये नहीं पता ये आया क्यों है। हमने तुमको रीजन भी बता दिया क्यों आया ये।
ये बात क्लियर होगी। लाभ बराबर क्या हो गया, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। ओके, तो लाभ कब होता है, जब विक्रय मूल्य ज्यादा होता है, यानी जब बेचोगे ज्यादा मूल्य पे तभी तो लाभ होगा। तो जाहिर सी बात है ज्यादा से कम को माइनस करेंगे तो विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, या यूं समझिए P equal to profit equal to S P minus C P, selling price minus cost price equal to profit. Clear. दूसरी चीज समझिए, सारी चीजें बताएंगे एक एक चीज, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, लाभ, हानि, बट्टा, अंकित मूल्य, इन सब चीजों के बारे में बताएंगे कि कैसे यूज होता है, ये कहाँ पे लगता है, कैसे क्या करना है। तो ये बात क्लियर हो गई, लाभ। अब यही चीज हम क्या करें, पाँच सौ पे चीज थी, अगर मान लो हमने इसको बेचा होता चार सौ पे, ध्यान समझिएगा कितने पे बेचा होता, चार सौ पे, तो तुम कहते कितना का हानि हो गया, तो पाँच सौ की चीज थी, चार सौ की बेची, सौ रुपये की हानि हो गई। हानि कितने की हुई, ध्यान से देखिएगा, हानि हुई सौ रुपये की, हानि हुई सौ रुपये की। जो हानि आई है, ये जो हानि आई है ये कैसे आई है, तो देखो पाँच सौ की चीज थी, चार सौ की बेची, हानि कैसे आएगी, पाँच सौ से चार सौ माइनस करोगे तभी तो सौ रुपये आएगा। यानी क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य माइनस कर दो तो हानि आ जाती है। क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य माइनस कर दें तो हानि आ जाएगी। तो लाभ सीख गए, हानि सीख गए। दूसरी चीज क्रय विक्रय भी सीख गए। अब दूसरी तीसरी चीज सीखिए कि लाभ प्रतिशत क्या होता है। लाभ प्रतिशत पूछा जाता है ना, लाभ प्रतिशत बताइए कितने परसेंट लाभ हुआ। क्वेश्चन पढ़े होंगे अगर जिन्होंने भी एग्जाम दिया है या जो लोग बेसिक भी पढ़े हैं वो जानते होंगे कि लाभ प्रतिशत पूछा जाता है। तो जब लाभ प्रतिशत पूछा जाए तो क्या करना होगा, केवल लाभ लिखना होगा और नीचे सी पी लिखा जाता है, यानी क्रय मूल्य लिखा जाता है। हमेशा याद रखना, चाहे लाभ प्रतिशत हो चाहे हानि प्रतिशत हो, क्रय मूल्य लिखोगे, गुणे सौ कर दोगे। ये बात क्लियर हो गई। ऐसे ही हानि प्रतिशत निकालना अगर है तो हानि लिखो, जो चीज निकालनी वही तो लिखोगे, हानि लिख दो और उसके नीचे क्रय मूल्य लिख दो, गुणे सौ कर दो। इतनी बात क्लियर हो गई। क्रय सीख गए, विक्रय सीख गए, लाभ सीख गए, हानि सीख गए, लाभ प्रतिशत सीख गए और हानि प्रतिशत सीख गए। इतनी बात क्लियर हो गई। अब आते हैं नई चीज पे, क्या, बट्टा पे। ये बट्टा क्या है? बट्टा एक डिस्काउंट होता है, बट्टा को डिस्काउंट बोला जाता है। क्या है ये? छूट। बट्टा यानी छूट। जैसे हमने कहा सौ रुपए की कोई वस्तु खरीदी जाती है, कितने रुपए की? सौ रुपए की वस्तु खरीदी जाती है, सौ रुपए की वस्तु खरीदी जाती है, सौ रुपए की खरीदी, हमने उसको बीस परसेंट बट्टा देकर, किसी व्यक्ति ने बीस परसेंट बट्टा पे यानी बीस परसेंट छूट पे या बीस परसेंट बट्टा लिख देते हैं। दोनों चीज़ याद रखो, चाहे बट्टा कहे चाहे छूट कहे, दोनों एक ही चीज़ है। फिर से सुनो, सौ रुपए की खरीदी और बीस परसेंट बट्टा पर बेच दी, बीस परसेंट बट्टा पर बेच दी, तो बीस परसेंट बट्टा पर जब हम बेच देंगे तो बेचेंगे ना, तो यानी विक्रय मूल्य, ये क्रय मूल्य हो गया, खरीदा था। अब हमें विक्रय मूल्य बताना कि कितना होगा, विक्रय मूल्य कितना होगा। तो तुम लोग बताओ कितना होगा विक्रय मूल्य। तो कोई चीज़ सौ रुपये की थी और बीस परसेंट की छूट हो गई, तो यानी उसको हम अस्सी परसेंट पे बेचेंगे। बस यही चीज़ समझनी है तुमको। बीस परसेंट की जब छूट हो जाएगी, देखो टोटल होता है हंड्रेड परसेंट, टोटल होता है हंड्रेड परसेंट, और जब बीस परसेंट की छूट दे दी गई तो बचा अस्सी, यानी अस्सी परसेंट पे बेचना पड़ेगा हमें। तो अस्सी परसेंट पे बेचेंगे तो दो जीरो दो जीरो कट गए, यानी अस्सी रुपये में उसको हम बेचेंगे। ये हो गया विक्रय मूल्य। अब तुमने हमने तुमको बता दिया छूट के बारे में, क्या होता है छूट, छूट किस पे लागू होती है, तो जिस पे हमने खरीदा है यानी क्रय मूल्य पे। और दूसरी चीज क्वेश्चन में अगर लिखा है कि अंकित मूल्य पे छूट मिलती है, अंकित मूल्य पे छूट मिलती है, तो अंकित मूल्य पे अप्लाई करेंगे इसको। अब ये अंकित मूल्य क्या होता है वो सीखो, ध्यान से देखिएगा। सौ रुपए की चीज है जो कि हमने खरीदी, जो कि हमने खरीदी, हमने क्या किया, इस पे अंकित कर दिया अंकित मूल्य, इस पे हमने प्राइस टैग लगा दिया। क्या लगा दिया हमने, कहा भाई ये एक सौ पचास की है। बात समझिए, मॉल वॉल जाते हो तो वहाँ देखे देखते हो एम आर पी लिखा होता है, तो क्या वो कॉस्ट प्राइस है? नहीं। अब तुम सो जरा सोचो, उस जब मॉल जाते हो तो वहाँ पे लिखा होता है कि एक सौ पचास की वस्तु है, दो सौ की वस्तु है, तो उस पर डिस्काउंट होता है ना बीस परसेंट तीस परसेंट। तो क्या तुम सोच रहे हो डिस्काउंट वो दे रहा है तो मतलब ग्राहक का फायदा हो रहा है? उल, उल्टा उसका फायदा हो रहा है, क्योंकि जितने की वो सौ रुपये की चीज लाए है वो वो एक सौ पचास डाल दिया है। अब अगर इसमें दस परसेंट छूट दे भी देगा तो पंद्रह परसेंट की छूट दे देगा, पंद्रह रुपये की, तब भी उसको कितने मिलेंगे, एक सौ पैंतीस रुपये मिलेंगे, यानी तब भी उसको पैंतीस रुपये का फायदा है। छूट देने के बावजूद भी उसका फायदा है। यही होता है बिजनेस माइंड। चीज सौ रुपये की है लेकिन लिखा हुआ एक सौ पचास का है और डिस्काउंट भी दे रहा है ताकि ग्राहक खुश हो जाए। बात समझे? तो वही चीज हम तुम्हें सिखाने जा रहे हैं। क्रय मूल्य सौ रुपये की, सौ रुपये की चीज़ है, उसकी लागत उसकी सौ रुपये की आई है, उसने क्या किया एक सौ पचास उस पर छाप दिए। अब कोई ग्राहक आएगा तो वो क्या ग्राहक से क्या कहेगा, कहेगा भैया हम तुम्हें जो है आ, चलो तुम्हें हम छूट दे रहे हैं बढ़िया वाली, तीस परसेंट की छूट दे रहे हैं, तीस परसेंट की छूट दे रहे हैं। समझे समझिएगा, सौ रुपये क्रय मूल्य था, एक सौ पचास अंकित मूल्य था, तीस परसेंट की ग्राहक को छूट दी गई। आप बताओ ग्राहक कितने रुपए में खरीदेगा, यानी बेचा कितने पे जाएगा। विक्रय मूल्य बताना है तुमको, विक्रय मूल्य बताना है।
विक्रय मूल्य बताना, तो क्रय मूल्य सौ था, एक सौ पचास, सौ था, एक सौ पचास हो गया, और छूट कितने की हो गई, तीस परसेंट की। तो छूट जो दी गई है वो किस पे दी जाएगी बताओ, क्रय मूल्य पे दी जाएगी कि एक सौ पचास पे? अरे जो ग्राहक को दिखेगा छूट तो उसी पे लेगा ना, वो अंकित मूल्य पे लेगा ना, उसे ये थोड़ी ना पता है इसका कॉस्ट प्राइस सौ रुपये होगा, ये थोड़ी ना प्रिंट है, बात समझ गए। तो एक सौ पचास पे तीस परसेंट की जब छूट होगी तो ये बताओ कितने की वो पड़ेगी। तो अभी हमने तुमको बताया तीस परसेंट की छूट हुई तो टोटल होता है हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड से तीस गया कितना बचा सत्तर, यानी सत्तर परसेंट पे वो बिकेगी। दो जीरो दो जीरो कट गए, पंद्रह सत्ती एक सौ पाँच, एक सौ पाँच की वस्तु, एक सौ पाँच रुपए की वस्तु बिकेगी। ध्यान समझिएगा, एक सौ पचास की थी और तीस परसेंट पे छूट पे बेची गई, तो यानी उस वस्तु कितने की पड़ी, एक सौ पाँच की। ग्राहक एक सौ पाँच की खरीदेगा, लेकिन भैया लागत कितने का था, लागत तो सौ रुपये की थी ना, तो सौ रुपये की वस्तु थी, अब वो बेची जा रही है एक सौ पाँच पे, यानी फायदा हो गया पाँच रुपये का, लाभ हो गया। और हमने कहा था क्रय मूल्य नीचे लिखोगे है, ठीक है। देखो विक्रय मूल्य पूछेगा तो एक सौ पाँच आंसर आ गया, लेकिन अगर वो पूछ ले बताओ लाभ कितने प्रतिशत हुआ, तब क्या बताओगे, पाँच रुपये का लाभ हुआ, एक सौ पाँच की होगी ना, सौ रुपये की थी एक सौ पाँच की हो गई, यानी पाँच पाँच रुपये का लाभ हुआ। किस पर हुआ, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य नीचे लिखते हैं, ये बताया था शुरुआत में ही, पाँच बटे सौ गुणे सौ, हानि ओ सॉरी लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, सौ सौ काट दो, सौ सौ काट दो, पाँच आ गया, पाँच परसेंट इसका आंसर लाभ। मजा आया, बेसिक क्लियर। कोई भी दुनिया भर का कहीं का भी क्वेश्चन हो आप तुम सॉल्व कर सकते हो। सारी चीजें जो भी इसमें थी हमने बता दी। बाकी अगर कोई प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, बिल्कुल बताएंगे, ठीक है। तुम कहीं का भी क्वेश्चन ले आओ, बताएंगे हम। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन पे। देखिए पीवाईक्यू कराएंगे केवल, ठीक है, पीवाईक्यू जरूरी होते हैं ना। देखो क्वेश्चन वो सॉल्व करो जो इंपॉर्टेंट है, पीवाईक्यू है, ये फालतू क्वेश्चन ना पढ़ा करो ज़्यादा, फालतू क्वेश्चनों सिलेक्शन नहीं होता है। देखो इसको थोड़ा सा हम ऐसे करते हैं आप, ठीक। तो ध्यान से देखिए पहला क्वेश्चन, एक मोटरसाइकिल सत्तर हजार में बेचने पर राम को पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ, यदि उसे तीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है तो मोटरसाइकिल किस मूल्य पर बेचनी चाहिए। तो ध्यान से देखो, सत्तर हजार पे बेचा गया, पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ। याद रखना सी पी हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है, यह बात क्लियर माइंड में सेव कर लो। सी पी यानी कॉस्ट प्राइस कितना होता है, हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट पे होगा होगी वस्तु अगर, तो पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचोगे, यानी वो एक सौ पच्चीस परसेंट की बिकेगी। कितने की बिकेगी, एक सौ पच्चीस परसेंट की। लेकिन बेच वो कितने का रहा है, सत्तर हजार का, यानी एक परसेंट की वैल्यू आ गई सत्तर हजार बटे एक सौ पच्चीस। ये बात क्लियर। अब उसने कहा कि तीस परसेंट के लाभ पर बेचना है, उसे तीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है, तो यानी बेचेगा एक सौ तीस परसेंट पे। ध्यान समझो, पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ तो यानी एक सौ पच्चीस परसेंट पे बेचा उसने। अब तीस परसेंट का लाभ है यानी एक सौ तीस परसेंट पे बेचेगा, तो एक सौ तीस से गुणा कर दो, क्या कर दो, एक एक परसेंट को एक सौ तीस से गुणा करोगे तो एक सौ तीस परसेंट बन जाएगा, और यही निकालना है। समझ गए? एक सौ तीस परसेंट की वैल्यू क्या होगी, तो सत्तर हज़ार बटे एक सौ पच्चीस गुणे एक सौ तीस। अब इसको एग्जाम में कैसे करते हैं, तो इसको एग्जाम में डायरेक्ट करते हैं। कैसे, सत्तर हज़ार, ठीक है, ये एक सौ पच्चीस परसेंट की वैल्यू है तो एक सौ पच्चीस नीचे आ जाएगी, ये एक परसेंट की वैल्यू होगी और निकालनी एक सौ तीस की, बस इतना केवल सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा। एग्जाम में कंपटीशन में ऐसे करना, बस इतना। ये तो हम तुम्हें समझाने के लिए इतना लिखते हैं, बात समझ रहे हो मेरी? ओके। ये देखो माइंड में कैलकुलेशन ज़्यादा किया करो, लिखा कम करो, लेकिन हम क्या करें, हमें समझाना जरूरी क्योंकि तुम लोग समझ में नहीं आएगा तो कर नहीं पाओगे। तो देखो यहाँ पे पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच छक्का तीस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी ओ सॉरी हाँ पाँच चौको बीस, जीरो जीरो जीरो, कितने जीरो लगेंगे, तीन जीरो, ठीक है, तीन जीरो लगेंगे। उसके बाद फिर पाँच से कट करेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच उठी चालीस, जीरो जीरो, अट्ठाईस आ गया और ये छब्बीस आ गया। अट्ठाईस छब्बीस की गुणा करोगे, छः अठे अड़तालीस, आठ वाला ऑप्शन कौन सा है, सी। बात समझ रहे हो, छः अठे अड़तालीस, आठ वाला ऑप्शन कौन है, सी। अगर तुम्हें लग रहा है कि गलत हो, मान लो तुम्हें अगर चेक करना है, तुम्हें कंफ्यूजन है, तुम्हें लग रहा है कि छब्बीस अट्ठाईस की गुणा करेंगे तो ये सात सौ अट्ठाईस नहीं आएगा, चेक कर लो। देखो अट्ठाईस नीचे छब्बीस नीचे, कभी भी दो संख्या में गुणा करो कैसे करोगे, छः अट्ठे अड़तालीस का आठ लिख दो, चार हासिल हुआ, क्रॉस गुणा करो, छः दूनी बारह, आठ दूनी सोलह, बारह सोलह जोड़ो कितना हुआ अट्ठाईस, अट्ठाईस में हासिल कितना था चार, अट्ठाईस चार बत्तीस का दो, तीन हासिल हुआ, तीन हासिल, तीन, दो की दो से करो, दो दूनी चार, चार में तीन जोड़ो सात, कितने जीरो लगे, दो जीरो, आ गया आंसर। क्लियर हुआ? बिल्कुल। तो देखो ये हमें इतना सॉल्व नहीं करना है, हमने तुमको ट्रिक बता दी, यूनिट डिजिट उठा, उठा लो, आठ छंग अड़तालीस, आठ आएगा तो आठ वाला ऑप्शन एक ही है, अगर दो होते तो थोड़ा सा मल्टीप्लाई हमें करनी पड़ती, तो मल्टीप्लाई हमें करनी पड़ेगी फिर, लेकिन इसमें दिया है आठ वाला ऑप्शन, लगा दो ट्रिक। इसके बाद देखो एक बाइक का सूची मूल्य, सूची मूल्य क्या होता है बताओ, अंकित मूल्य अभी पढ़ाया हमने, सूची मूल्य अंकित मूल्य, तो इसके क्रय मूल्य से पंद्रह परसेंट अधिक है। तो मान लो क्रय मूल्य अगर सौ मान लिया हमने, ये सी पी मान लिया, और ये एम पी यानी सूची मूल्य मार्केट प्राइस पंद्रह परसेंट अधिक है यानी एक सौ पंद्रह है। ये बात समझ में आई। उसके बाद इसे बीस परसेंट की छूट पर बेचा जाता है, कितने परसेंट की छूट पर, बीस परसेंट की छूट पर। तो अगर बीस परसेंट की छूट दे दें इसमें तो कितने की पड़ेगी वो बोलो, बीस परसेंट कितना होगा एक सौ पंद्रह का, पाँच दूनी दस, पाँच यहाँ पंद्रह, तेईस रुपये होगा, तीस तेईस रुपये होगा ना। और तेईस रुपये की छूट दे दें तो एक सौ पंद्रह से तेईस गया, कितना बचा, पंद्रह हटा दो, फिर आठ और घटा दो, बानवे हो गया। कितना हो गया, बानवे। तो कितने का, कितने की मतलब हानि हो रही है, देखो यहाँ पे लिखा है हानि या लाभ बताना। तो सौ रुपये की चीज़ थी, बानवे की बिक रही है अब, तो आठ रुपये की हानि हो रही, किस पर, सौ रुपये पे, तो आठ परसेंट हो जाएगा। चाहो तो लिखना चाहो तो लिख दो, आठ बटे सौ गुणे सौ, आठ परसेंट आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वस्तु एक्स रुपये में बेची जाती है, कितने रुपये में, एक्स रुपये में। यदि इस कीमत के इस कीमत के तैंतीस सहित एक बटा तीन यानी सौ बटे तीन हो गया, और सौ बटे तीन प्रतिशत यानी एक बटा तीन आएगा, प्रतिशत हटेगा, सौ नीचे जाएगा, एक बटा तीन आ जाएगा। एक बटा तीन पर बेचा जाए तो बीस परसेंट की हानि होती है। तो क्या होती है, बीस परसेंट की हानि होती है। तो बीस परसेंट की हानि होती है तो सी पी तो हंड्रेड परसेंट होता है, सी पी तो हंड्रेड परसेंट होता है, और बीस परसेंट की हानि हो रही है तो यानी अस्सी परसेंट पे ये वस्तु बिक रही है। ये बात क्लियर हो गई। अब यहाँ से सौ परसेंट की वैल्यू निकाल लो तो एक परसेंट कितना आएगा, तो एक परसेंट आ गया, ये ये एक परसेंट की वैल्यू है, और सौ सौ परसेंट की वैल्यू सौ से गुणा कर देंगे तो ये जीरो जीरो कट जाएगा, दो चौके आठ, दो पंचे दस, तो ये हो गया पाँच एक्स बटे बारह, पाँच एक्स बटे बारह। ये क्या आया है बताओ, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू यानी ये सी पी आ गया। बात क्लियर, कितना आ गया, सी पी आ गया। आगे पढ़ो क्या लिखा है, जब इसे एक्स पर बेचा जाता है तो पाँच एक्स सी पी है, अब इसे एक्स पर बेचना है, किस पे बेचना है, ध्यान से देखिए क्वेश्चन अच्छा है, सही है। पाँच एक्स बटे बारह सी पी आया है, अब हमें बेचना किस पर है, एक्स पर बेचना है। तो एक्स पर बेचेंगे तो ये देखो ये एक्स से छोटा है, ठीक है, तो एक्स से बड़े से छोटे को माइनस करेंगे, पाँच एक्स बटे बारह बटे यही तो सी पी है, इसी को नीचे लिख लेंगे। क्लियर, ये बात क्लियर हुई, और गुणे सौ कर देंगे, बस आंसर आ गया। बारह एक्स माइनस पाँच एक्स यानी कितना हो गया, सात एक्स, और बारह बारह कट जाएगा, सात बटे पाँच गुणे सौ, एक्स एक्स कट गया, पाँच दूनी दस, बीस सत्ते एक सौ चालीस आंसर इसका। आराम से स्पीड कम करके देख लीजिएगा, ठीक है, ये ऑप्शन इसका राइट आंसर। इसके बाद चौथा क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन देखिए, एक वस्तु किसी वस्तु को आठ परसेंट की हानि पर बेचता है, यदि उसने उस वस्तु को दस पॉइंट पाँच परसेंट के लाभ पर बेचा होता तो उसे सैंतीस रुपये अधिक मिलते, वस्तु का क्रय मूल्य बताओ। तो देखो आठ परसेंट की हानि हुई, ध्यान से देखिएगा। फिर क्या हुआ, उसने जब उस वस्तु को दस पॉइंट पाँच परसेंट के लाभ पर बेचा तो क्या हुआ, सैंतीस रुपये अधिक मिलेगा, यानी अंतराल दिया गया है, यानी इन दोनों का डिफरेंस। तो देखो बड़े से छोटे को माइनस करो तो बड़ा ये है दस, दस पॉइंट पाँच बड़ा है, ये प्लस में है, लाभ है ना, प्लस लाभ में लिखते हैं, लाभ है ना, देखो यहाँ पे लिखा भी है, लाभ हुआ ना, लाभ को प्लस में लिखेंगे और हानि को माइनस में लिखेंगे। तो बड़े से छोटे को माइनस को, बड़ा ये दस पॉइंट पाँच है, छोटा माइनस करेंगे तो माइनस आठ माइनस होगा, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो दस और आठ जुड़ जाएगा, यानी अट्ठारह पॉइंट पाँच आ जाएगा परसेंट। और इसी की वैल्यू दी गई है कितनी, सैंतीस रुपये। क्रय मूल्य निकालना है और क्रय भी हमने तुमको बताया कितना होता है, सौ सौ परसेंट। तो ये हो जाएगा एक परसेंट की वैल्यू क्या हो गई, सैंतीस बटे अट्ठारह पॉइंट पाँच, पॉइंट हटेगा तो ऊपर जीरो बढ़ जाएगा, ये एक परसेंट की वैल्यू हो गई। और हमें चाहिए सौ परसेंट की, तो सौ से गुणा कर देंगे। बात क्लियर। अब इसको कट करो, कितना आएगा देखो, सैंतीस पचे होता है एक सौ पचासी, सैंतीस से पचे एक सौ पचासी और सैंतीस दाम तीन सौ सत्तर, पाँच दूनी दस बीस, बीस दाम दो सौ, इसका आंसर। मजा आया, उड़ा उड़ा के मारोगे, ठीक है क्वेश्चन को बिल्कुल। अब आगे देखो एक क्वेश्चन और, एक आदमी जो है वो दो वस्तुएं खरीदी उसने, एक आदमी ने दो वस्तुएं खरीदी, ठीक है, अच्छी बात है। प्रत्येक की कीमत कितनी, इकतालीस अट्ठावन। उसने एक वस्तु पंद्रह परसेंट की हानि पर बेची और दूसरी वस्तु कितने प्रतिशत पर बेची ताकि कोई हानि हो लाभ ना हो। ओके, कोई बात नहीं। तो देखो एक वस्तु है इकतालीस अट्ठावन की, ठीक है, इसे वो बेच रहा है पंद्रह परसेंट की हानि पर, ध्यान से देखना। और दूसरी वस्तु भी इकतालीस पाँच यानी इकतालीस अट्ठावन की सेम प्राइस है ना, हम्म और उसको अब कितने पे बेचे कि हानि लाभ ना हो। तो यहाँ देखो उसने लॉस किया किया ना, तो यहाँ पे बढ़ा दे पंद्रह परसेंट लाभ, ना हानि होगा ना लाभ होगा। क्लियर हुआ? तो इसका पंद्रह परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। ओनली क्वेश्चन था, कोई दिमाग वाला क्वेश्चन नहीं।